नमस्कार दोस्तों, कितना पावरफुल और यूनिक था V12 Super-Helicopter जो वर्टिकल टेक ऑफ के साथ-साथ एक बड़े ट्रांसपोर्ट जेट को मिक्स करके बनाया गया था और जो बड़ी-बड़ी न्यूक्लियर मिसाइल्स को भी ले जा सकता था। इसको कंपटीशन देने वाले डोर्नियर जेट की क्या खासियत थी और ये क्यों फेल हुआ, साथ ही America ने कैसे इसी डिजाइन को रिफाइन करके अपने tiltrotor बना लिए, ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हमने कई ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर्स को देखा है जो भारी से भारी सामानों को उठाने की कैपेबिलिटी रखते हैं। कोई 5000 किलोग्राम की गाड़ियों को ले जा सकता है तो वहीं Chinook helicopter 10000 किलोग्राम वजन वाली होविट्जर्स को भी ले जा सकता है। सबसे ज्यादा पेलोड कैपेसिटी वाले हेलीकॉप्टर्स की बात करें तो वो है Russia का mi26। यह 20,000 किलोग्राम के पेलोड को भी लिफ्ट करके उड़ सकता है। लेकिन दोस्तों सोवियत यूनियन की जरूरतें कुछ अलग थी। America और सोवियत यूनियन में हमेशा एक बड़ी लड़ाई का खतरा बना रहता था, इसीलिए सोवियत यूनियन बड़ी और पावरफुल मिसाइल्स को बनाता जा रहा था जो न्यूक्लियर पेलोड ले जाने की ताकत रखती थी। अलग-अलग रेंज की बहुत सारी मिसाइल्स को बना लिया गया, लेकिन समस्या ये थी कि इन्हें America के जासूसों की नजर से बचाकर बहुत तेजी के साथ दूर दराज के इलाकों में लगाए गए मिसाइल लॉन्चर्स और जमीन के अंदर बनाए गए मिसाइल साइलोस तक कैसे पहुंचाएं। ज्यादा पेलोड कैपेसिटी वाले बड़े transport aircraft A N twenty two को भी बना लिया गया था जो 80,000 किलोग्राम के पेलोड को ले जा सकता था। यानी यह इन बड़ी मिसाइल्स को मिसाइल्स की फैक्ट्री से बड़े एयरपोर्ट तक तो ले जा सकता था, लेकिन समस्या तो उसके बाद की थी। यानी चुपचाप सीक्रेटली इन न्यूक्लियर मिसाइल्स को इन बड़े एयरपोर्ट से सीक्रेट मिसाइल साइलोस तक कैसे पहुंचाएं? हेलीकॉप्टर्स 30 से पैंतीस हजार किलोग्राम वजनी मिसाइल्स को उठा नहीं सकते थे और जो एयरक्राफ्ट इन्हें उठा सकते थे वो मिसाइल साइलोस के पास लैंडिंग नहीं कर सकते थे। तो सोवियत यूनियन को एक ऐसा यूनिक डिजाइन वाला एयरक्राफ्ट चाहिए था जिसमें हेलीकॉप्टर की वर्टिकल टेक ऑफ वाली कैपेबिलिटी के साथ-साथ transport aircraft के बराबर वजन उठाने की काबिलियत भी हो। तो इसी जरूरत ने शुरुआत की V12 हेलीकार्गो की। इसको डिजाइन करते समय कई एक्सपेरिमेंट किए गए। पहले अमेरिकी Chinook helicopter की तरह आगे पीछे ट्विन रोटर सिस्टम को लगाकर देखा गया, लेकिन ये डिजाइन 10 से पंद्रह हजार किलोग्राम वजन को ही उठा सकता था। तो ट्रांसवर्स यानी कि लेफ्ट राइट पोजीशन में ट्विन रोटर्स को लगाया गया। इसका ये डिजाइन इसे यह सुविधा देता था कि इसे एक वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट की तरह बनाया जाए। इसके एयर फ्रेम में किसी कमर्शियल एयरलाइन की तरह 196 पैसेंजर्स को बिठाने की जगह तैयार की गई। इस V12 हेलीकार्गो का कॉकपिट बहुत स्पेशियस बनाया गया। इसमें एक सेकेंडरी कॉकपिट भी है जो मेन कॉकपिट के ठीक ऊपर बनाया गया। सेकेंडरी कॉकपिट में नेविगेटर व रेडियो ऑपरेटर बैठते थे।
आमतौर पर हेलीकॉप्टर में एक टेल रोटर जरूर लगाया जाता है, लेकिन इस V12 हेलीकार्गो में इसकी जरूरत नहीं थी। इसकी जगह पर किसी एयरक्राफ्ट की तरह का टेल सेक्शन बनाया गया। आवश्यकता के अनुसार V12 के मेन रोटर्स का साइज बढ़ाया गया, लेकिन इससे एक समस्या और पैदा हो गई कि एक रोटर की विंग्स दूसरे रोटर की विंग्स को टच कर रही थी। दोनों रोटर्स की ब्लेड 3 मीटर तक एक दूसरे को ओवरलैप कर रही थी। तो इसका भी सॉल्यूशन इंजीनियर्स ने निकाला और एक इंटरकनेक्टिंग शाफ्ट दोनों रोटर्स के बीच में जोड़ी गई। इस इंटरकनेक्टिंग शाफ्ट से यह फायदा तो था कि दोनों रोटर्स की ब्लेड के बीच सिंक्रोनाइजेशन बना रहेगा और अब ओवरलैप होते हुए भी एक दूसरे को टच नहीं करेंगी। साथ ही यह भी फायदा मिला कि हवा में उड़ते समय अगर एक साइड के इंजन्स खराब हो भी जाएं तो भी इस इंटरकनेक्टिंग शाफ्ट की वजह से इस V12 हेलीकार्गो के दोनों रोटर एक समान स्पीड पर घूमते रहेंगे, जिससे यह V12 अपना कंट्रोल बनाए रख सकेगा। और अगर यह सिर्फ एक साइड के इंजन्स की ताकत से ज्यादा उड़ ना भी पाए तो भी सुरक्षित तरीके से लैंडिंग तो कर ही सकेगा। दोस्तों, इस Super-Helicopter यानी कि V12 हेलीकार्गो के स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 1,05,000 किलोग्राम था, जो बड़े से बड़े हेलीकॉप्टर से कहीं ज्यादा था। इसमें टोटल 4 इंजन्स लगाए गए थे, यानी हर एक रोटर के लिए 2 इंजन थे। इन चारों इंजन्स की टोटल पावर 26,000 हॉर्स पावर की थी। यह 260 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता था और इसकी फेरी रेंज 1000 किलोमीटर की थी। यह 196 पैसेंजर्स या 40,000 किलोग्राम के पेलोड को ले जा सकता था, लेकिन इसे पैसेंजर्स को नहीं बल्कि बड़ी और भारी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स को कैरी करने के लिए तैयार किया गया था और यह V12 Super-Helicopter इस काम को बखूबी पूरा कर पा रहा था। दोस्तों, America और यूरोप में इस खास डिजाइन वाले बेहद बड़े आकार के हेलीकॉप्टर की काफी चर्चाएं होती थी। जब इसकी फर्स्ट फ्लाइट हुई तो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स सामने आई और लैंडिंग के समय एक साइड ज्यादा झुकने की वजह से उस तरफ के लैंडिंग गियर को नुकसान पहुंचा और इसके टायर्स भी बर्स्ट हो गए। इस घटना को यूरोपियन और अमेरिकी मीडिया ने इस तरह से बताया कि यह Super-Helicopter फेल हो गया है और क्रैश होकर पूरी तरह से डैमेज हो गया है। यानी एक तरह से उन्हें काफी खुशी हुई कि सोवियत यूनियन इसे नहीं बना पाया, लेकिन उनकी यह खुशी ज्यादा दिन तक नहीं रह सकी। सोवियत यूनियन के इंजीनियर्स ने इसे बेहद कम समय में ठीक कर लिया और 6 अगस्त 1969 के दिन 44,205 किलोग्राम के पेलोड को 2,250 मीटर्स की ऊंचाई तक लिफ्ट करके एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना दिया। दोस्तों, इस Super-Helicopter को जितने पेलोड के हिसाब से डिजाइन किया गया था, यह उससे भी ज्यादा पेलोड को उठा पा रहा था।
इसने कई वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए, इसने यूरोप के ऊपर कई बार उड़ान भरी और यहां तक कि पेरिस एयर शो में भी इसे आम जनता के सामने प्रदर्शित किया गया। दुनिया भर के एविएशन इंजीनियर्स इस हेलीकॉप्टर के सफल डिजाइन से बहुत प्रभावित थे। यहां तक कि खुद अमेरिकन हेलीकॉप्टर सोसाइटी ने इस आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट के लिए अपना प्रेस्टिजियस सिकोर्स्की प्राइज भी इसी हेलीकॉप्टर को दिया था, जबकि यह डिजाइन उनके कॉम्पिटिटर सोवियत यूनियन ने बनाया था। इस Super-Helicopter के अब तक दो प्रोटोटाइप बनाए गए थे। इसकी सफलता को देखते हुए इसका कमर्शियल पैसेंजर वेरिएंट भी बनाने की बात शुरू हुई। साथ ही अब आगे के प्रोडक्शन में और ज्यादा पावरफुल इंजन्स लगाकर इसकी टोटल पावर को 26,000 हॉर्स पावर से बढ़ाकर 40,000 हॉर्स पावर करने की योजना बनाई गई। इस और ज्यादा पावरफुल हेलीकार्गो को एम आई ट्वेल्व एम नाम दिया गया। लेकिन दोस्तों, इतनी मेहनत और पैसा लग जाने के बाद भी जब यह डिजाइन सक्सेसफुल हो भी गया, उसके बाद 1974 में अचानक सोवियत यूनियन ने इसे अपनी स्ट्रेटेजिक फोर्स का हिस्सा बनाने से इनकार कर दिया और इस प्रोजेक्ट को बंद ही करना पड़ गया। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण यह बताया गया कि इस हेलीकार्गो को बनाने का मकसद ही समाप्त हो गया है। अब सोवियत यूनियन और ज्यादा मिसाइल्स को नहीं बना रहा था। अमेरिकी जासूसी जेट्स व उनके सैटेलाइट्स सब कुछ ट्रैक कर पा रहे थे, जिससे अब मिसाइल साइलोस को सीक्रेट रख पाना लगभग इम्पॉसिबल हो रहा था। इसके अलावा अब यूनाइटेड नेशंस जैसी ऑर्गेनाइजेशंस के इंटरनेशनल प्रेशर के कारण अपने न्यूक्लियर वॉरहेड की पूरी डिटेल्स सोवियत यूनियन और America को एक दूसरे से शेयर करनी पड़ रही थी। दुनिया भर के एविएशन इंजीनियर्स को इस V twelve Super-Helicopter के बंद हो जाने पर काफी निराशा हुई थी और इससे रिलेटेड कई आर्टिकल्स भी अलग-अलग मैगजीन्स में छपे थे। दोस्तों, हैवी कार्गो के वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग कैपेबिलिटी के लिए दुनिया भर में एक्सपेरिमेंट्स चल रहे थे और जर्मनी ने भी ऐसा ही एक डिजाइन डोर्नियर Do-31 के रूप में बना लिया था। इसमें भी ट्रांसवर्स यानी लेफ्ट राइट पोजीशन के हिसाब से लिफ्ट इंजन्स लगाए गए थे। हालांकि जहां सोवियत यूनियन ने लिफ्ट इंजन्स के तौर पर हेलीकॉप्टर की तरह रोटरी विंग्स लगाए थे, तो जर्मनी ने इसके लिए दोनों विंग टिप्स पर चार-चार टर्बोजेट इंजन लगाए थे। यानी इस Dornier 31 vertical take off capability वाले जेट में 8 इंजन्स सिर्फ इसे हवा में ऊपर उठाने के लिए लगाए गए थे और दो बड़े टर्बोफैन इंजन्स को इसकी विंग्स के नीचे लगाया गया था ताकि इसे हवा में इसकी फ्लाइट को कंट्रोल करके इसे दूर तक उड़ाया जा सके। यानी टोटल 10 इंजन्स के साथ भी इसकी पेलोड कैपेसिटी मात्र 3500 किलोग्राम की ही हो पाई थी, जो सोवियत यूनियन के हेलीकार्गो के 40,000 किलोग्राम के पेलोड कैपेसिटी के सामने कुछ भी नहीं थी। हालांकि टर्बोफैन इंजन लगे होने के कारण यह 730 किलोमीटर पर आवर की तेज स्पीड से उड़ सकता था और इसकी रेंज भी 2000 किलोमीटर तक थी। यह दुनिया का पहला और इकलौता vertical take off transport jet था।
इसे भी सोवियत यूनियन के डिजाइन के साथ ही उसी वर्ष पेरिस एयर शो में प्रदर्शित किया गया था। लेकिन दोस्तों, इसके विंग टिप्स पर लगे टर्बोजेट लिफ्ट इंजन्स के डिजाइन की वजह से इसकी पेलोड कैपेसिटी कुछ खास नहीं बन पाई थी और इस प्रोजेक्ट में जर्मनी को दूसरे नेटो ग्रुप के देशों का साथ भी नहीं मिल पा रहा था। जर्मनी अकेला इस प्रोजेक्ट के खर्च को उठाना नहीं चाहता था और तीन प्रोटोटाइप बनाए जाने के बाद 1970 में इस प्रोजेक्ट को भी बंद कर दिया गया। इस तरह के डिजाइन की सबसे बड़ी कमी यह थी कि आठ लिफ्ट इंजन्स जो इसे वर्टिकल टेक ऑफ करवाते थे, उनका मेन फ्लाइट के टाइम कोई रोल नहीं होता था और वो एक डेड वेट की तरह इस जेट की परफॉर्मेंस को कम कर देते थे। दोस्तों, बाद में सोवियत यूनियन के Super-Helicopter के डिजाइन को ज्यादा रिफाइंड करके America और यूरोप में कई ऐसे transport aircraft बनाए गए। इनमें रोटर्स को वर्टिकल लिफ्ट के बाद टिल्ट करने की कैपेबिलिटी जोड़ी गई ताकि इन्हीं मेन इंजन्स का इस्तेमाल तेज स्पीड के लिए किया जा सके। इससे जन्म हुआ tiltrotor एयरक्राफ्ट का। V twenty two Osprey, X V fifteen, V two eighty Valour आदि इसी तरह के रिफाइंड एग्जाम्पल्स हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।